रमस्कार दोस्तों मैं योगन सर्मा एक बार फिर राजिर होता हूँ आपके साथ में और आज का जो मेरा टॉपिक है वो है बॉरन वफे के निवेश के रहस्यों पर जी हाँ दोस्तों इसके लेखा के हैं रोवर्ट जी हैंग स्ट्रॉण जिसकी जो नियूवर्क टाइम की बैस सेलर बुक रही है जिसकी एक लाग से अधिक प्रतियां अभी तक बेकी जा चुकी है इस पुस्तक को आठ अध्याया में पूरा किया जाएगा तो आप बने रही ह के मेरे साथ और इसके एक-एक ओडियो बुक को आप सुनते रहे ताके इस पूरी कहानी को मैं आप तक पहुचा सकूँ और आप भी बॉरन वफे के निवेश के रहस्यां को जान सके हैं अगर आप शेयर मार्केट में पैसा कमाना चाहते हैं तो बॉरन वफे के निवेश के को अप्तर देने की चेश्टा की है साथ के दसक के उत्तरार्द में जब मैं यूनिवर्स्टी ओफ सिकागो में एंबिया की पढ़ाई कर रहा था तम मुझे वहां विक्त विज्ञान के नए एक सिद्धान का अध्यान करने का अवसर प्राक्त हुआ जो कुछ वर्स जागरुक निवेसकों के सहयुक्त प्रयास से बाजार में किसी भी शेयर अथ्वा अन्य वस्तु जिसका कारोवार होता हो की कीमतों में उससे संबंदित तातकालिक सूचनात अथ्वा समाचारों का समावेस तुरंत ही हो जाता है जिससे कि वह शेयर अथ्वा वस्तु इस प्रक्रिया में निवेशक के उसके निवेश में उठाई गए जोखिमों का समावेश उसको मिल रहे लाव अथ्वाहानी में स्वतह ही हो जाता है इसके फलसरूप बाजार में कभी भी दाम इतने कम या जादा नहीं होते कि उनके कारण बहुत अधिक लाव यहाने उठाई जाए और इस कारण से किसी भी निवेशक को बाजार में नियमत रूप से लाव कमाने के अफसर नहीं मिलते इस अवधारणा से शिकागो मत सरवादिक प्रशिद्व सूत्र उद्धत है और वह है कि बाजार को कभी नहीं हराया जा सकता दक्षवाजार की अवधारणा ही इस प्रशिद्व उप्ती का बौधिक आधार है और उसके सवर्थन में कई आंकडे भी उपलद्ध है जिन से यह साफ हो जाता है कि अधिकतर निवशक बाजार से लाब नहीं कमा पाते या सरल सब्दों में अधिकतर निवशक बाजार को नहीं हरा पाते यह प्रकरण बाजार की अजेता का एक ससक्त प्रमाण है ऐसा भी नहीं है कि सभी निवेशक बाजार से हार जाते हैं समय समय पर ऐसा भी होता है समय समय पर ऐसा भी होता है कि कोई निवेशक बाजार के ओसत से अधिक लाब कमा लेता है बाजार की दक्षिता इतनी भारी सकती भी नहीं है कि एक निवेशक को मिलने वाला लाब बाजार के ओसत से भिन्न न हो पाए कहने का अर्थ वस यही है कि कोई भी निवेशक बहुत अधिक समय तक बाजार के ओसत से बहुत अधिक लाब नहीं कमा शकता बहुत अधिक लाब कमाने वाले निवेशकों तथा उनके कमाए गई लाब को अनेमेत तथा छड़िक घटना मान कर अंदेखा कर दिया जाता है जब मैं बड़ा हो गया था तब हमारे समय में एक कहवत थी कि अगर एक कमरे में बहुत सारे बंदरों को बंद कर दिया जाए तो उनमें से कोई न कोई अन्ततगोत्वा वाईवल लिख डालेगा कहने का ताथ पर यह है कि अचानक या अनेमेत रूप से कुछ भी घटित हो सकता है यद्दपी जैसा कि मेरी माग कहा करती थी अपवादों से ही सिध्धान्त सिध्ध होता है अर्थात किसी भी नियम अत्वा सिध्धान्त के जितने कम अपवाद होंगे उतना ही उस सिध्ध करते हैं कि बाजार को हराया नहीं जा सकता परंतो इसी बाजार में हमें बौरन वफे तथा कुछ अनपरशिद्ध निवेशब जैसे कि बैन ग्राहम, पीटर लिंच, इस्टेंड, ड्रैकन मिलर, जॉर्ज सोरस, एवं जूलियन रॉबर्सन भी दिखाई पड़ते हैं जिनके दोरा बाजार में किये गए निवेशों के प्रेडाम, शिकागो मत के इस सिध्धांत की धचिया उड़ाते दिखाई पड़ते हैं, संचेप में इन महान निवेशकों ने बाजार में अपने किये गए निवेशों से इतने अधिक समय तक मुनाफ़ा कमाया है कि वाजार के सिध्धान्त के प्रडेताओं को अपने सिध्धान्त के सत्यता पर ही संका होने लगे इन महान निवेशकों की उपलब्दियां बताती हैं कि वाजार को सायोग से ही नहीं बलके अपने कौसल से भी हराया जा सकता है उपरियक तो सभी उधारणों में वारन वफे का उधारण ऐसा है जिस पर कोई विवाद नहीं किया जा सकता वारन के कारकाल की दीवार पर उनके द्वारा टाइप किया हुआ एक संदेश प्रदर्सित है जिसमें यह दर्साया गया है कि सन 1956 में उन्होंने एक लाख पांच अजार डॉलर की पूजी देकर दबफे पार्टनर्सिप की स्थापना की थी सबसे उनकी कंपनी में इतना बाहरी अत्रिक्त पूजी निवेस हुआ है तथा इतना मुनाफ़ा हुआ है कि आज वर्क शायर हाथवे का बाजार में 143 बिलियन डॉलर का निवेस है तथा उसकी कुल संपत्ती 202 बिलियन डॉलर है पिछले कई सालों से बफे बाजार को पचारते आ रहे हैं आज मैं अमेरिका के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति है फोर्ब्स की सूची में अमेरिका के दूसरे सबसे धनी व्यक्ति होने के उनक बफे की इस अदूतिय उपलब्दी के पीछे क्या कारण है मेरे विचार से ये कारण निम्लिलिखित है नमबर एक वह अत्थदिक तीवर वुद्धी वाले विक्ति है बफे की परिशिद उप्तियों में से एक है यदि आपका बोधिक इस्तर आईक्यू 160 है तो तीस अंक बेच दीजिए आपको उनकी आवश्यक्ता नहीं है अपनी पुस्तक आउट लायर्स में मेलकेम ग्लैडवेल कहते हैं कि महान सफलता प्राप्त करने के लिए विक्ति को विलक्षड रूप से प्रतिवावान होने की आवश्यक्ता नहीं है बलके उस शामाने प्रतिवाशाली होना ही काफी है शामाने से अधिक बुद्धिमान होने से किसी विक्ति के सफल होने की संभावना बहुत अधिक नहीं बढ़ती यथार्त में कई ऐसे बिलक्षड बुद्धी वाले विक्ति हैं जो कि अपने विचारों की दुनिया में खोई रहते हैं तथा इस कारड़ से वास्तविक दुनिया से सफलता से बंचित रह जाते हैं केवल उचा बौधिक इस्तर यानि IQ होने से कोई महान निवेशक नहीं बन जाता यदि उच्छ बौधिक इस्तर वाले स्वते ही अच्छे निवेशक होते तो कदाचित कॉलेज़ों में पढ़ाने वाले प्रोफेसर अमेरिका की सबसे अमीर व्यक्ति होते व्यापारिक कौसल तथा व्यावारिक ज्यान भी एक सफल निवेशक होने के लिए उतने ही महत्तपूर है वैसे मेरा मानना है कि बौरन वफे की बौधिक चमता 130 से कहीं अधिक है और उन्होंने अपनी अत्रिक्त बौधिक चमता को सहेज कर रखा है एवं उसका प्रयोग भी करते हैं उनकी किसी प्रशन के मूल में तुरंत ही पहुंच जाने की चमता ठोस निसकर्स पर पहुंचने की चमता तथा प्रारंब में विप्रित कीजी से कर लेते हैं उनको किसी निसकर्स पर पहुंचने में कई हफते अथवा महीनों का समय नहीं लगता है उन्हें सांखे की गड़नाय करने वाले विशलेशकों की फौज की कोई आवश्यक्ता नहीं पढ़ती वह केवल उन्हीं संख्याओं पर अपना ध्यान केंद्रि करता है कई निवेशकों को लगता है कि वे निवेश के छेतर में सब कुछ जानते हैं तो अथवा वे दिखाते हैं कि वे सब कुछ जानते हैं और तो और उन्हें लगता है चो कि संसार सदा ही बदल रहा है इसलिए उन्हें बदलाब के साथ चलने के लिए सदा ही अपनी सो नहीं जान सकता, बारवार अपनी सोच तथा कारसली बदलना, एक कठिन कार रहे तथा ऐसी सोच के कारण एक निवेशक में विशिष्ट ग्यान और उप्योगी विशिष्ट ग्यान का विकास, तथा ऐसी सोच के कारण एक निवेशक में विशिष्ट ग्यान तथा उप्योग वियाभारिक ज्यान का विकास होने में बाधा उत्पन होती है।